Welcome back again guys to our review platform review mania में आपका स्वागत है। मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये न्यू वीडियो। आज हम बात करेंगे adipurush की। जैसा कि यह मूवी रामायण पर बेस्ड है या फिर रामायण ही है, ऐसा हम समझ रहे थे ट्रेलर को देखकर, पर मूवी को देखने के बाद यह सब दोबारा सोचना पड़ रहा है। इस मूवी का रिव्यू आप अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर देख चुके होंगे, पर इस वीडियो में हम इसे पूरी डिटेल से देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं मूवी की लेंथ की। यह मूवी अराउंड थ्री आवर्स की है। जैसा कि हम सभी एनिमेटेड मूवीज़ में भी देखते हैं, वो भी अराउंड थ्री आवर्स की ही होती हैं, पर वो हर एक डिटेल को कवर करती हैं रामायण की। पर यह मूवी स्टार्ट ही वनवास से हो रही है, जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग है। अब बात करते हैं मूवी की कास्टिंग की। इस मूवी के राइटर और डायरेक्टर ओम राउत हैं, जिन्होंने पता नहीं क्या सोचकर यह मूवी लिखी है। राइटर डिसाइड ही नहीं कर पा रहा है कि उसे मूवी के कैरेक्टर्स का नाम सेम रखना है या अलग। adipurush में कुछ कैरेक्टर्स का नाम सेम है रामायण के अकॉर्डिंग और कुछ का अलग। जैसे कि रावण का नाम सेम है, सुग्रीव का नाम सेम है, वैसे ही राम को राघव बुला रहे हैं और हनुमान को बजरंग। adipurush के हर एक सीन में इतनी जल्दीबाजी दिखाई है कि हमें कुछ भी समझने का मौका नहीं दिया गया है। रामायण के अनुसार सीता का हरण होने के समय ना वहाँ राम था ना लक्ष्मण, पर adipurush के अनुसार रावण उनके सामने से सीता को लेके जाता है। गलती नंबर दो, रामायण के अनुसार रावण ही सीता का हरण करता है, ये संपाति बताता है, जटायु का बड़ा भाई। पर adipurush में हर किसी को पता होता है कि रावण ही सीता का हरण करता है। गलती नंबर तीन, कैरेक्टर्स की बोली या फिर कह लीजिए उनका टोन। कई सारे सीन में कुछ कैरेक्टर्स ने ऐसी बोली यूज़ की है जो उस समय राक्षस भी नहीं यूज़ करते थे। ऐसा लग रहा था कि जैसे कि हम कोई डब्ड लैंग्वेज की रामायण देख रहे हैं। गलती नंबर चार, इस मूवी के इतना हाई बजट होने के बावजूद भी इसके वीएफएक्स इतने अच्छे नहीं थे। गलती नंबर पाँच, अगर किसी ने नोटिस ना किया हो तो सैफ अली खान ऐसे क्यों चल रहे थे कि उनकी लेफ्ट शोल्डर पर पेन है। गलती नंबर छः, रामायण का सबसे बेस्ट पार्ट है उसकी फाइनल फाइट, जिसको इस मूवी में उन्होंने 10 मिनट में ख़त्म कर दिया है। बाकी सीरीज़ और मूवीज़ में काफ़ी डिटेल से बताया गया है कुंभकर्ण की लड़ाई और उसके बेटे कुंभ और निकुंभ के साथ भी, पर adipurush में कुंभकर्ण उठा, लड़ा और मर गया।
गलती नंबर सात, उन्होंने अपना सारा ध्यान और बजट रावण पर ही लगा दिया, उसके दस सरों पर। उसके अलावा ना कुंभकर्ण को अच्छे से दिखाया, ना ही बाकी किसी और कैरेक्टर्स को। गलती नंबर आठ, राइटर को मूवी की स्क्रिप्ट पर और भी ज़्यादा ध्यान देना चाहिए था। मूवी थोड़ी और लेंथी हो जाती पर काफ़ी अच्छी बननी थी। गलती नंबर नौ, रामायण के अनुसार इंद्रजीत काली माँ का भक्त था और adipurush में ऐसा कुछ भी नहीं बताया है। गलती नंबर दस, हनुमान जी के कुछ सीन्स में कुछ ऐसे डायलॉग्स हैं जो कि व्यूवर्स को बिल्कुल भी पसंद नहीं आए हैं, जो उनके कैरेक्टर से बिल्कुल भी मेल नहीं खाते। मैं इस मूवी को चार रेटिंग करूंगा टेन से। मूवी टोटली टाइम वेस्टिंग और मनी वेस्ट मूवी है। आपको यह मूवी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।